नमस्कार बहुत स्वागत है आप सभी का आप देख रहे हैं न्यूस एटीन राजस्तान आपके साथ मैं हूँ मम्ता तिवारी वक्त हो गया है स्पेशल रेपोर्ट का सबसे पहले बात कर लेते हैं पश्चम मंगाल की पश्चम मंगाल के तर्च से टकराने के बाद सैक्लों रिमाल कमजोर पर चुका है लेकिन बंगाल में तूफान के साइड इफेक्ट जरूर देखे जा रही है अलग-अलग लाकों से डराने वाली तस्वीरे आ रही है देखे रिमाल आया तबाही लाया चक्रवात के भरवादी वाले निशान कोलकाता में लगातार भारिश कही गिरे पेड़, कही गिरे दीवा पश्चिब बंगाल से चक्रवाती तूफान रिमाल गुजर चुका है करेब 6 घंटे तक चली तूफानी हवाओनी बंगाल के कई जलों में लोगों को दहशत मिला दिया दावा क्या जा रहा है कि इस तूफान के उजह से कई जलों में चिखा सी तबाही हुई है वो तस्वीरे भी आपको दिखाएंगे लेकिन उससे पहले रिमाल को लेकर मौसम विभाग ने एक और अलर्ट जारी किया है ये अलर्ट बिहार को लेकर जारी किया गया है मौसम विभाग के मता में बिहार के आधा दर्जन जलों में रिमाल का असर देखा जा सकता है इस दौरान तेज बारिश का अलर्ट जारी किया गया है मौसम विभाग का दावा है कि बिहार में 30 से 40 किलोमेटर पर दिखंटा के रफ्तार से हवाएं चल सकती है यही वजह है कि कई फ्राइट्स को रद्य कर दिया गया है यह विडियो दक्षर 24 परगना के सुन्दर बनका है जहां रेवल के चक्रवाती हवाओं ने भारी नुकसान किया है यहां कई बड़े बड़े पेड़ उख़ड चुके हैं जबकि हवाओं की ताकत ने विजली के कई खंबों को भी अपनी जद में ले लिया है तूफान के गुजर जाने के बाद सिवल डिफेंस और डिजास्टर मेनेजमेंट से जुड़े लोग लगातार रेस्क्यू आपरेशन में जुटे हैं सुन्दर बन से आया यह विडियो देखी जहां एक बीमार को बोड के सहारी सुरक्षत निकाला जा रहा है इसी तरहें और तटिये इलाकों से लगातार लोगों को निकाला जा रहा है जो तूफान की वज़े से हसे हुए थे येस मैम, मैम साइकलोंग गेंपर यहाँ पे ज़्यादा तो है कहीं से भी अगर कोई भी इन्फोमिशन हमें आती है या फिर हम से एल्प मांगते है तो हमारी जो टीम है वो क्रिक रिस्पॉंस करती है उधर कोलकाता ससटी विधार नगर में भी रहात और बचाव कारे तेजी पर है खबर है कि तोफान की वजह से एक पुरानी इमारत की बाउंडरी वाल गरने से एक शक्स की मौत हो गई है फिलाल तोफान के कहर का असर जिन जिलों में सबसे ज़्यादा हुआ है वहां रहत और बचाव कारे तेज़ कर दिये गए है पश्यम बंगल के लामा और कौन से ऐसे राज जहापासम तरपरा का जिकर करे तो वहां पर कितने टीमों की तैनाती है ज़र और वहां पर कैसे अंडियारेफ कोडिनेशन में स्टेट एजिस के काम कर रही है अगर वहां पर की वहां पर की ज़ी गई doğit तो इस के लावा सलकों पर अवाजाही को दूरिस्त करने के लिए तूफान की वजद से गिरे पेड़ों को भी हटाया जा रहा है